हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का मेरे YouTube channel Sri Art gallery में। दोस्तों आज के टॉपिक में मैं आप लोगों के बीच में भारत के प्रसिद्ध कलाकार J. M. Ahivasi के बारे में चर्चा करेंगे। दोस्तों J. M. Ahivasi आधुनिक एवं समकालीन कलाकारों में से एक प्रसिद्ध मूर्धन्य कलाकार के रूप में जाने जाते हैं। दोस्तों ये कलाकार के साथ साथ प्रसिद्ध कवि, संगीतज्ञ और कृष्ण के भक्त के रूप में भी जाने जाते हैं। तो इन्हीं से रिलेटेड आज के टॉपिक में हम लोग इनकी प्रसिद्धियाँ, इनकी प्रमुख विशेषताएं, इनकी शिक्षा, इनके प्रमुख प्रमुख चित्रों के बारे में भी आज के टॉपिक में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों इस टॉपिक को बहुत ही केयरफुली लर्न करिएगा और किसी भी पॉइंट पे आप लोगों को दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। वीडियो कर दीजिए लाइक और जो भी दोस्त इस चैनल को पहली बार वॉच कर रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के टॉपिक को। दोस्तों सर्वप्रथम हम लोग J. M. Ahivasi के जीवन परिचय के बारे में चर्चा करेंगे। दोस्तों आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि J. M. Ahivasi का जो पूरा नाम था वो नाम था जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी और इनका जो जन्म होता है वो 6 जुलाई 1901 ईस्वी को उत्तर प्रदेश की पवित्र नगरी ब्रजभूमि में, कहाँ पे? ब्रजभूमि में गोकुल के निकट बलदेव ग्राम में हुआ था। ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। दोस्तों जो J. M. Ahivasi जी थे वो बचपन से ही वैष्णव भक्ति विषयक साहित्य और चित्रकला में रुचि लेते थे। दोस्तों इनके पिताजी का जो नाम था वो नाम था मुरलीधर। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, थोड़ी सी मिस प्रिंटिंग हुई है, गुरलीधर नहीं है मुरलीधर है, इस पॉइंट को नोट करिएगा। इनके पिताजी का जो नाम था वो था मुरलीधर और मुरलीधर जी उस टाइम में एक ध्रुपद और धमाल के उच्च कोटि के कथावाचक और गायक के रूप में जाने जाते हैं। दोस्तों स्वाभाविक रूप से हम कह सकते हैं कि जैसा पिता के संस्कार होते हैं वैसा ही प्रभाव उनके बच्चों के ऊपर, उनके परिवार के ऊपर भी पड़ता है और यही कारण था कि पिता के संस्कारों का प्रभाव बालक अहिवासी जी के भी ऊपर पड़ा और वो बचपन से ही वैष्णव भक्ति विषयक साहित्य और चित्रकला में रुचि भी लेते थे। आइए देख लेते हैं हम लोग इनकी शिक्षा के बारे में। दोस्तों आइए हम लोग देखते हैं अहिवासी जी की शिक्षा के बारे में। दोस्तों आप लोगों को बताना चाहते हैं कि अहिवासी जी का जो बचपन था वो पोरबंदर गुजरात में बीता। क्यों? क्योंकि जब अहिवासी जी 4 वर्ष के थे तभी इनकी माता जी का निधन हो जाता है और उस टाइम अहिवासी जी के जो परिवार के जो लोग थे वो पोरबंदर गुजरात में रहते थे। और अहिवासी जी जो की माता जी का जब निधन हो जाता है तो उन्हें भी पोरबंदर आना पड़ता है और वहीं पर अपने परिवार के लोग भी उनके थे। तो पोरबंदर की एक पाठशाला में इनका प्रारंभिक शिक्षा जो होती है वो प्रारंभ हो जाती है। परंतु वहाँ की जो पाठशाला थी उस पाठशाला की शिक्षा से ये अहिवासी जी काफ़ी असंतुष्ट थे, अर्थात उस शिक्षा में वो रुचि नहीं लेते थे और उनका मन भी शिक्षा में नहीं लगता था। एक दिन की बात है जब उनके घर पर उनके पिताजी के एक दोस्त आए और वो मुस्लिम थे।
तब उन्होंने बालक की प्रतिभा को पहचाना और अपने एक मुस्लिम चित्रकार जो काठियावाड़ में रहते थे उनसे उनका परिचय करवा दिया। अर्थात Ahivasi जी का जो परिचय जो था एक मुस्लिम चित्रकार से करा दिए, क्योंकि वो Ahivasi जी की जो रुचि थी उस रुचि को पहचान चुके थे कि Ahivasi जी चित्रकला में काफ़ी इंटरेस्ट लेते थे और उसी के अनुसार उनको एक मुस्लिम चित्रकार के पास ले जाकर काठियावाड़ में उनकी देखरेख में उनकी शिक्षा के लिए वो वहाँ पे प्रबंध करवा दिया जाता है और वो Ahivasi जी वहाँ के वातावरण से काफ़ी प्रभावित होते हैं और वहाँ की शिक्षा से आगे बढ़ने लगते हैं। जब Ahivasi जी को इस नए वातावरण का एहसास हुआ तो उनकी जो प्रतिभा थी वो शीघ्रता से विकसित होने लगी और उन्होंने इस प्रतिभा को इतनी ऊंचाइयों पर ले गए कि उन्होंने मात्र तेरह वर्ष की अवस्था में ही उस टाइम थर्ड ग्रेड की परीक्षा उत्तीर्ण कर ली। दोस्तों, ये बहुत ही प्रतिभावान कलाकार थे, इसलिए इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन होते हैं अक्सर एग्जाम में पुटअप होते हैं। आइए बात कर लेते हैं आगे। और कुछ समय के पश्चात जब उन्होंने थर्ड ग्रेड की परीक्षा प्राप्त कर ली तो वहीं पर कुछ समय के पश्चात काठियावाड़ के एक मुस्लिम स्कूल में कला के शिक्षक के रूप में इनके नौकरी मिल गई और यहीं पर Ahivasi जी ने एक अंग्रेज व्यक्ति का चित्र बनाए, जो कि उस टाइम इतना उत्कृष्ट ये चित्र हुआ था कि उस टाइम वहाँ के जो तत्कालीन गवर्नर थे उस चित्र को से काफ़ी प्रभावित हुए और जिससे इनकी ख्याति अल्पायु में भी फैलने लगी और उस चित्र को वहाँ के गवर्नर ने, तत्कालीन जो गवर्नर थे उसका उद्घाटन भी उन्होंने किया था और इस चित्र से Ahivasi जी की जो चर्चा थी वो दूर-दूर फैलने लगी। J. M. Ahivasi के विशेष उपलब्धियों के बारे में चर्चा करेंगे। दोस्तों, आप लोगों को बताना चाहते हैं कि J. M. Ahivasi 1920 ईस्वी में sir J J school of art में प्रवेश लेते हैं। क्यों? व्यक्ति चित्रण में कुशलता प्राप्त करने के लिए। जी दोस्तों, अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप होता है कि J. M. Ahivasi ने जे जे स्कूल ऑफ आर्ट में प्रवेश किस सन में लिया था, तो आप लोगों का उत्तर होगा 1920 ईस्वी में। क्यों? क्योंकि उन्होंने व्यक्ति चित्रण में कुशलता प्राप्त करने के लिए जे जे स्कूल ऑफ आर्ट में प्रवेश लिया था और उस टाइम Ahivasi जी ने अपनी अनवरत साधना और परिश्रम से चार वर्ष के पाठ्यक्रम को केवल दो वर्ष में ही पूर्ण किया था। इतने वो प्रतिभावान कलाकार थे। जानते हैं आप लोग कि उस टाइम क्या होता है कि J. M. Ahivasi इतने परिश्रम किए थे कि वहाँ मुंबई में एक अभिनव कला केंद्र था और उस टाइम अपने खाली समय में उस अभिनव कला केंद्र में भी जाकर कार्य, अनवरत कार्य करते थे। इसीलिए उन्होंने जे जे स्कूल ऑफ आर्ट का जो चार वर्ष का डिप्लोमा कोर्स था वो मात्र दो वर्ष में ही पूर्ण कर लिए।
दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को बताना चाहते हैं कि 1922 ईस्वी में जब इनके पिताजी की मृत्यु हो जाती है तो इन्हें अपने अध्ययन को बीच में ही छोड़कर घर पोरबंदर आना पड़ा, क्योंकि इनके पिताजी की मृत्यु 1922 ईस्वी में हो जाती है। तो ये वहीं के मंदिरों में भजन कीर्तन करते थे और इनके घर के पास में ही एक डीजी व्यास थे। डीजी व्यास दोस्तों उस समय बम्बई सरकार की चित्रकला की उच्च परीक्षाओं की समिति के तत्कालीन अध्यक्ष थे। ध्यान दीजिएगा कौन थे, वो डीजी व्यास थे। और उस समय जेजे स्कूल ऑफ आर्ट के जो तत्कालीन डायरेक्टर जो थे वो ग्लेडस्टोन सोलेमन थे। अब आइए बात करते हैं हम लोग 1925 ईस्वी में जे जे ahivasi ने कौन सी उपलब्धियां प्राप्त की। दोस्तों जब 1925 ईस्वी का टाइम आया तो जब 1922 ईस्वी में वो अपने घर पे रहते थे तो इनकी प्रतिभा को देखकर जो डीजी व्यास थे उन्हें एक बार फिर से मुंबई लेकर जाते हैं और जेजे स्कूल ऑफ आर्ट के डायरेक्टर ग्लेडस्टोन सोलेमन से ahivasi जी का व्यक्तिगत परिचय कराते हैं। इनकी प्रतिभा को देखकर क्या होता है कि 1925 ईस्वी में जे जे ahivasi को म्यूरल चित्रण की छात्रवृत्ति से प्रोत्साहित भी किया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट करिएगा। 1925 ईस्वी, ये ध्यान दीजिएगा। आइए बात कर लेते हैं आगे। 26 ईस्वी का समय आया तो ahivasi जी ने 1926 ईस्वी में डिप्लोमा परीक्षा में सर्वप्रथम स्थान प्राप्त किया और उन्हें स्वर्ण पदक भी प्राप्त हुआ। अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप होता है कि जे जे ahivasi को, सॉरी, J. M. Ahivasi को स्वर्ण पदक डिप्लोमा का कब प्राप्त हुआ था, तो 1926 ईस्वी में। और इसी 1926 ईस्वी में इन्हें बम्बई आर्ट सोसाइटी का रजत पदक भी प्राप्त होता है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, बहुत ध्यान से लर्न करिएगा। पूछ कभी-कभी ये भी पूछ लेता है कि 1926 ईस्वी में किसे बम्बई आर्ट सोसाइटी का रजत पदक प्राप्त हुआ था। दोस्तों अब हम लोग J. M. Ahivasi के 1930 की विशेष उपलब्धियों के बारे में चर्चा करेंगे। आप लोगों को बताना चाहते हैं कि J. M. Ahivasi को 1930 ईस्वी में sir J J school of art में अध्यापक के रूप में नियुक्त किया गया। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, पूछ लेता है एग्जाम में कि sir J J school of art में J. M. Ahivasi को नियुक्ति कब मिली थी, तो वो थी 1930 ईस्वी में। दोस्तों आप लोगों को बताना चाहते हैं कि ahivasi जी जब जे जे स्कूल ऑफ आर्ट से डिप्लोमा प्राप्त करते हैं और स्वर्ण पदक प्राप्त करने के बाद 1930 ईस्वी में जे जे स्कूल ऑफ आर्ट में जब इनको नियुक्ति मिलती है अध्यापक के रूप में, तो वो किस क्षेत्र में मिलती है, तो जे जे स्कूल ऑफ आर्ट में उन्हें भारतीय परंपरागत कला शैली के अध्यापक के रूप में नियुक्त किया जाता है। जी दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट करिएगा।
किस रूप में इनको नियुक्ति मिली थी? तो भारतीय परंपरागत कला शैली के अध्यापक के रूप में इन्हें नियुक्ति मिली थी जे जे स्कूल ऑफ आर्ट में। और यहीं पे कार्य करते हुए इन्हें 1950 ईस्वी में इन्हें विभागाध्यक्ष भी बना दिया जाता है। दोस्तों यहाँ पर इन्होंने अनवरत परिश्रम किए, अनवरत करार किए और इनकी प्रतिभा वागी शिष्य भी इनसे काफ़ी प्रभावित थे और इनके अनेक मेधावी शिष्य भी आगे बढ़े, जिनका आज आधुनिक कला में भी बहुत ही शुमार है। आइए बात करते हैं उनके प्रिय शिष्यों के बारे में। इस पॉइंट को बहुत ही गौर से नोट करिएगा, क्योंकि अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पुट लेता है कि इनके गुरु कौन थे, इस बात को गौर करिएगा। दोस्तों हम लोग J. M. Ahivasi के मेधावी शिष्यों के बारे में देख लेते हैं। इनके जो मेधावी शिष्य थे जैसे वाई के शुक्ला, दिनेश शाह, दिनेश बख्शी, प्रद्युमन ताना, कृष्ण हैबर, लक्ष्मण पे, अप्पा भाई आलमेरकर जैसे प्रसिद्ध कलाकार भी J. M. Ahivasi जी के शिष्य माने जाते हैं और शिष्य थे जब इन्होंने जे जे स्कूल ऑफ आर्ट में भारतीय परंपरागत कला शैली के अध्यापक के रूप में नियुक्त हुए थे, तो उस टाइम इन लोगों को उन्होंने शिक्षा भी प्रदान की थी। और शिक्षा प्रदान करते हुए उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी तक उन्होंने जे जे स्कूल ऑफ आर्ट में अपनी सेवा प्रदान की और उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी के बाद ये इनकी यहाँ से पदच्युत हो जाते हैं। अब आगे हम लोग बात करेंगे J. M. Ahivasi के 1957 की उपलब्धियों के बारे में। दोस्तों आप लोगों को जानना है कि उन्होंने उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में जब जे जे स्कूल ऑफ आर्ट से रिटायर हुए तो उन्होंने काशी हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी में आचार्य के पद पर इनको नियुक्ति मिल गई और उन्होंने काशी हिंदू विश्वविद्यालय में उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी तक अपनी कार्य सुचारू रूप से किया और उनको काशी हिंदू विश्वविद्यालय में ललित कला एवं संगीत महाविद्यालय में आचार्य के रूप में नियुक्ति मिली थी और उन्होंने 1957 से 1966 तक अपने कार्य को बहुत ही सुचारू रूप से संपन्न किया। और यहाँ पे जो ललित कला एवं संगीत कला महाविद्यालय में आचार्य के रूप में कार्य किए थे, इस बात को ध्यान दीजिएगा। और दोस्तों वाराणसी में ही अपने आवास पर ही उनकी उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में निधन हो जाती है। तो दोस्तों ये रहे आज Ahivasi जी के जीवन परिचय, उनकी प्रमुख शिक्षाएं और उनकी प्रमुख प्रमुख उपलब्धियों के बारे में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग यहीं तक बात करेंगे। इसके आगे के वीडियो में हम लोग नेक्स्ट टॉपिक जैसे उनकी प्रमुख प्रमुख विशेषताएं, उनकी प्रमुख प्रमुख उपलब्धियां और उनके प्रमुख प्रमुख चित्रों के बारे में आगे के वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए और जो भी दोस्त इस चैनल को पहली बार वॉच कर रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। और आप लोगों को किसी प्रकार की क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। आप लोग मिलिए हमसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।